बैठे हुए विधायक, दिल्ली के विधायक, भारती जन्ता पार्टी के विधायक साफ साफ ये कह रहे हैं कि मनिपूर से उनको कोई लेना देना नहीं है, उनके दिल पे क्या गुज़र रही होगी? अध्यक्षा मौदया, ये केवल भारती जन्ता पार्टी के कुछ विधायक नहीं कह रहे, उपर से नीचे तक पूरी की पूरी इनकी सारी सरकारे और उनके सबसे बड़े नेता, प्रधानमंत्री शिरी नरेंद्र मोदी जी का संदेश है कि मनिपूर से उनका कोई लेना देना जब से मनिपूर की घटना घटी है, प्रधानमंत्री जी चुप रहे, मनिपूर में चार हजार लोगों के घर जला दिये गए प्रधानमंत्री जी चुपरे साथ हजार लोग बेघर हो गए प्रधानमंत्री जी चुपरे देड़ सो से ज्यादा लोगों की मौत हो गई प्रधान मंत्री जी चुप रहे साड़े तीन सो धार्मिक स्थल जला दिये गए प्रधान मंत्री जी चुप रहे केंद्रिय फोर्सेज आसाम राइफल्स और मनी पुलिस के बीच में खुले आम जगडा हो गया और गोला बारी हो गई जो आज तक भारत में कभी नी हुई कि सेंट्रल फोर्सेज और लोकल पुलिस के बीच में जगडा हो जाए पूरी दुनिया के अंदर भारत की थूधू हो रही है यूरोपियन पारलेमेंट के अंदर इस पे चर्चा होई अमरीका के अंदर इस पे चर्चा होई जिसमें हमारी दो या तीन बेहनों को निर्वस्तर करके सड़क के उपर घुमाया गया और उनके साथ खुलेयाम सरयाम कई लोगों ने मिलके गलत काम किया तब भी प्रधान मंत्री जी चुप रहा है उनके मुख्य मंत्री कहते हैं ये कोई isolated incident नहीं है यहां तो ये रोजी हो रहा है मैं यह पूछना चाहता हूं कि एक देश का प्रधान मंत्री एक पिता के समान होता है सबके लिए वो जो बेटियां जिनके साथ ये गलत काम किया जा रहा था जितनी इतनी बेटियों के साथ उनके मुख्य मंत्री का बिरेन सिंग का क्याना है कि ये तो रोज हो रहा करते हैं जब सारे सिस्टम फेल हो जाते हैं तब आदमी याद करता है और मेरा प्रधान मंतरी मेरे को बचाएगा उन महिलाओं के लिए तो सब कुछ फेल हो गया था जिनको निर्वस्तर करके वहां पर खुले हम सड़कों पर गुमाया गया और खुले हम उनके साथ गलत काम क पिता समाने और जिस दिन अगर बेटियों की सरया मिज्जत लुट रही है और बाप कहे कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो बेटिया कहा जाएंगी बाप अगर ऐसे मौक्ते पे मूँ ओड़ ले तो बेटिया कहा जाएंगी